नमस्कार दोस्तों, इनकी एज 31 साल यानी 31 इयर्स प्लस 3 मंथ हो चुके हैं। ये पिछले 2009 साल से तकलीफ उठा रहे, 2011 के आसपास से, 2010-11 से ये कोई काम ही नहीं कर पा रहे। और दूसरा सवाल है शादी का, तो शादी की बहुत बढ़िया लाइन दिख रही है, वो मैं जीवन रेखा पर आऊँगा तब इनके कौन से समय में शादी होगी वो स्पष्टता दिख जाएगी। अब इतना लॉन्ग प्रॉब्लम व्यक्ति को दो या तीन चीज़ों से होता है, या तो फेट लाइन पर yav sign हो, पर इतनी बड़ी फेट लाइन पर yav sign मैंने कभी देखी नहीं, वो इनके है भी नहीं। सेकंड प्रॉब्लम होता है कोई धन रेखा बहुत ज़्यादा फूल जाए, फैल जाए, तो वो कंडीशन भी इनके हाथ में नहीं है। और तीसरा कारण होता है yav sign, वो आभास हो रहा है कहीं ना कहीं yav sign होने का जरूर इनके हाथ में, पर इनके पास जिस फोन से मुझे देखने की आदत है वो होने न होने के कारण कहीं ना कहीं हम किंतु परंतु पर चलेंगे, पर जो जो आभास हो रहा है वो दिखाने की मैं कोशिश जरूर करूंगा। बहुत सिंपल पाम है, एक एक करके इनकी सारी वस्तुओं को देखते हैं। जब किसी व्यक्ति के हाथ में ऐसी धनुषाकार रेखा बने या सीधी रेखा बने तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। अब yav sign अगर होती है व्यक्ति के जीवन में तो कितनी भी अच्छी साइन है वो, इनके पास पैसा देने की भरपूर अच्छी साइन है, फिर भी कुछ भी नहीं कर पा रहे। यहाँ पर ये स्क्वेरिश भी है और रेक्टेंगल भी है, तो सेल्स और मार्केटिंग में भी एक्सपर्ट होते हैं ऐसे लोग, और रेक्टेंगल होने के कारण व्यक्ति सेल्स और मार्केटिंग में भी एक्सपर्ट होता है। फर्स्ट फैलेंज नुकीला है तो कार्य के प्रति अच्छी खासी जिद होती है। सेकंड फैलेंज भी व्यवस्थित है, जहाँ लॉजिक की जरूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ किया, जहाँ चुप रहने की जरूरत है वहाँ चुप रहे। और मध्यम मांसल है तो कभी-कभी कॉम्प्रोमाइज़ करते होंगे और कभी-कभी स्ट्रॉन्ग एटीट्यूड रखते होंगे। उंगलियां बहुत छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहेगी और फास्ट निर्णय लेने वाले लोग होते हैं। हाँ, ये थोड़ी सी नुकीली अगर उंगलियां हो तो इम्पल्सिव पर्सनालिटी होती है, यानी स्पीड में चाहिए सब कुछ। सूर्य की उंगली बड़ी है तो व्यक्ति हिम्मती स्वभाव का होता है, जेब में पचास हज़ार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो आसानी से ले पाते। अब यह yav sign में इन्होंने लिया नहीं है रिस्क, ये बहुत बड़ी बात है, नहीं तो इनके पास जो पिता के द्वारा जमा की हुई संपत्ति वो भी चली गई होती।
ये उंगली भी लगभग फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है और थोड़ी सी हट के है, तो इनके जो सोचने के जो ढंग होते हैं वो डिफरेंट होते हैं। आप और हम जिस तरह से सोचते वैसा नहीं सोचते, चाहे वो सामाजिक सब्जेक्ट हो, पारिवारिक हो, आर्थिक हो, सब में इनकी भिन्नता होती है। और कभी-कभी तो इतनी डिफरेंट बात बता देते कि आश्चर्यचकित हो जाते हम। और ये उंगली लगभग मेरे हिसाब से फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है, तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। अब इनके इंक लगे हुए पाम पर चलते हैं। बुध पर्वत पर बहुत सारी लाइन है और एपेक्स साइन भी है, तो ये बिजनेस माइंडेड भी व्यक्ति को बनाती है। दो लाइन, तीन लाइन, ये जब लाइनें होती है तो व्यक्ति बिजनेस माइंडेड होता है, वाणी उसकी मीठी होती है और सुंदरता भी मिलती है इन लाइनों के द्वारा। सूर्य पर्वत पर एक ट्रायंगल भी मुझे दिख रहा है। मुझे ये पता नहीं कि इन्होंने क्या स्टडी की है। ये ट्रायंगल व्यक्ति को अपने मन की इच्छाएं पूरी करवाता है। और ये जो क्रॉस बनता है, ये और क्लोजअप में देखने की कोशिश करेंगे, इससे तीन माइनस पॉइंट होते हैं। या तो पिता का साया जल्दी जाता है, या पिता से दूर रहना पड़ता है, या पिता से मतभेद होता है। और थोड़े से आगे बढ़े तो कोई ना कोई विघ्न आता है या टांग खींचने वाले लोग मिलते हैं। मैं इसका उपाय दे दूंगा इनको। यहाँ पर मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि ये स्क्वायर साइन बन रही है। क्लोजअप में भी देखने की कोशिश करेंगे। अगर ये होगी तो ये ज़्यादातर सॉफ्टवेयर वालों के हाथ में होती है। मल्टी सिटी का काम करते, इंटरनेशनल लेवल का काम करते ये लोग। मैंने इनकी पढ़ाई पूछी नहीं क्योंकि उस समय इस स्क्वायर पर मेरा ध्यान नहीं गया था। और यहाँ पर एक थोड़ा सा लाइफ ऑफ जो सीरियसनेस होता है, लूप ऑफ सीरियसनेस, वो है इनके पास। हाँ, इतना खुलकर नहीं है। मेरे पास ज़्यादातर जो लोग आते हैं उनमें लूप तो मिलता है, पर एकदम जैसे अट्रैक्टिव लूप होता है वैसा अभी तक किसी के हाथ में एनालिसिस के वक्त तो नहीं आया। अब इनकी साइनों को देखने की कोशिश करते हैं। ये देखिए, एक साइन तो यहाँ ही क्लियर कट समझ में आ रही है, बहुत स्पष्टता से नज़र आ रही है। एक यहाँ पर भी है, ये भी काफ़ी स्पष्ट है। दो, काफ़ी अच्छी साइन है, फिर भी व्यक्ति बीस पच्चीस हज़ार भी नहीं कमा पा रहा।
एक यहाँ पर भी है, ये भी काफ़ी सुंदर है। यहाँ पर मुझे किंतु परंतु लग रहा था, पर इन्होंने इतना अच्छा फोटोग्राफ भेज दिया कि किंतु परंतु ही निकल गया। अब इतनी बड़ी साइन फिर भी व्यक्ति बीस पच्चीस हज़ार भी नहीं कमा पा रहा, तो वो केवल yav sign के कारण ही होता है। और एक साइन है यहाँ पर, इतनी सुंदर साइन है इनके हाथ में, और ये खाते पीते घर से है, वैसी कोई तकलीफ नहीं है। अब इनकी स्क्वायर साइन देखने की कोशिश करते हैं, कहीं पर दिख जाए तो। स्क्वायर साइन नज़र तो आ रही है, देखिए। अब यहाँ पर अगर ये लाइन स्टॉप हो रही होगी तो बात अलग है, अगर ये चल कर आगे जाती है और इस तरह से फॉर्मेशन बनता है तो ये स्क्वायर है। पर यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि ये लाइन यहाँ से चली और यहाँ स्टॉप हो गई, ऐसा महसूस हो रहा है। खैर आप अपने लेवल पर देख लेना, क्योंकि ये भी काफ़ी समझदार व्यक्ति है, शालीन स्वभाव के है। जुपिटर की ओर जाती हुई लाइन ये व्यक्ति को चार बेनिफिट देती है। ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है, जो भी कार्य करते बड़े स्तर का करते हैं, पॉलिटिकल लाभ और सरकारी लाभ। तो कई लोगों को चारों लाभ प्राप्त होते, किसी को तीन, किसी को दो और किसी को एक लाभ प्राप्त होता है। और ये जो fork बनता है, ऐसे लोग अपनी बातों को बहुत अच्छी तरह से समझा पाते हैं। जुपिटर माउंट भी अच्छा है, तो पारिवारिक और सांसारिक सुख जीवन में काफ़ी उत्तम मिलेगा इनको। और निकट भविष्य में ही शादी है, वो मैं जीवन रेखा पर आऊँगा तो बताऊँगा। ये लाइन है व्यक्ति को नीचे, अगर व्यक्ति खराब समय भी आए तो एकदम नाम खराब नहीं होने देती, बस इसका इतना बेनिफिट है और कंटिन्यू प्रोग्रेस देती है।
एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, ये व्यक्ति के जीवन में मल्टीपल इनकम देगी। palmistry, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाएगा। सेवा भावी और धार्मिकता, ये सारी वस्तुएं व्यक्ति को मिलती है। अंदरूनी मंगल व्यवस्थित है, थोड़ी सी लाइन है तो मैं सलाह दूंगा भोलेनाथ के मंदिर पर जल चढ़ाए और थोड़ा सा मेडिटेशन कर लेंगे दो तीन महीना तो ये निकल जाएगी लाइन है। ये चिंतित स्वभाव देती है, पर जब ये सारी स्थिति हो तो बे नेचुरल है, किसी भी व्यक्ति को टेंस आता ही है। भारी मंगल भी अच्छा है, जब किसी से मिलेंगे एनर्जी के साथ मिलेंगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करेगा और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। इनके पिता की देहांत हुई है दो साल पहले, दो साल से तो एकदम घर में है। अब चंद्र पर्वत को अगर देखें तो यहाँ पर भी आप कोशिश करना, अगर ये ट्रायंगल होगा तो ये विदेश से धन प्राप्त करवाता है या व्यक्ति को कवि बनाता है। इतने palm analysis किए, उसमें केवल एक व्यक्ति कवि मिला था ट्रायंगल वाला, बाकी सारे विदेश से बेनिफिट उठाने वाले मिले थे। यहाँ पर आप फोकस कर लेना अपने लेवल पर, क्योंकि आपको हथियार आपके पास अच्छा नहीं है पर आपको चलाने अच्छा आता है। और चंद्र पर्वत अच्छा होता है तो व्यक्ति पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तुएं अच्छी लगती है, निर्णय शक्ति अच्छी होती है, विदेश से संबंध आता ही है और अच्छे परचेसर होते हैं ये लोग। और इतनी अच्छी साइन है, मनी ट्रायंगल है नहीं तो कोई खास फर्क नहीं पड़ता। शुक्र पर्वत भी अच्छा है तो व्यक्ति कपड़े अच्छे पहनता है, अच्छी तरह रहता है, खुद का प्रेजेंटेशन ऑलवेज अच्छा रखता है। इनकी हृदय रेखा देखे तो जुपिटर से स्टार्ट हो रही है, तो व्यक्ति भरोसे लायक इंसान होता है, किसी के सौ रुपये भी बाकी हो तो सामने से देकर आता है, इतने भरोसे लायक इंसान होते हैं। और ये जो लाइन जाती है इस तरह से, ये व्यक्ति को शुरुआती स्टेज जीवन में गुस्सा भी भरपूर दिलाती है। और ये लाइनें माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में रहती है। और ये लाइन व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। अब mind line पर इनका जो मेन प्रॉब्लम है उस पर आते हैं। mind line अंदरूनी मंगल से स्टार्ट हो रही है तो व्यक्ति प्लानिंग भरपूर बनाता है और ज़्यादातर प्लानिंग कागजों पर रहती है, इंप्लीमेंट नहीं होते। एक yav sign मुझे इस जगह पर शो हो रही है और एक यहाँ पर भी हो रही है। अब इस फोटोग्राफ के लिए ये देखिए, एक आगे का, इसमें आगे का yav sign तो नज़र नहीं आ रहा, पर मुझे लगता है ये यहाँ से चालू हो रही है लाइन और ये ऐसे चलकर यहाँ तक चल रही है। तो इतना लॉन्ग पीरियड व्यक्ति जीवन में तकलीफ उठाता है। देखिए कितनी बड़ी yav sign है ये व्यक्ति को। हाँ, यही अगर इनके पास मैंने जो कहा उस मोबाइल से फ़ोटो लिया होता तो स्पष्टता आ जाती। ये देखिए, इन्होंने यही खुद ने मेहनत करके ये फ़ोटो भेजा है। ये यहाँ से शुरुआत हो रही है और ऐसे चल रही है। ये yav sign, ये इतनी बड़ी इनके जीवन में लग रही है। इस लाइन के कट के पहले, इस लाइन के कट तक ये चल रही है। अब ये कट कहाँ तक है वो भी देखने की कोशिश करते हैं। और उसके बाद जो mind line मेरे हिसाब से टूटी तो नहीं है, ये सीरीज यहाँ पर टूट भी रही है और उसके बाद ही ये mind line अच्छी चल रही है, उस पर भी आते हैं हम। अगर इस पार्ट को हम गिने, इस कट को, तो ये कट लगभग 33 या 34 तक, 99% ये 33 तक है और मैक्सिमम 34 तक ये कट मेरे ज्ञान के अनुसार लग रहा है। और उसके बाद यहाँ पर ही आसपास, इसी के आसपास ये mind line टूट भी रही है। तो कोई ना कोई ऐसी घटना घटेगी जो ये काफ़ी विचलित हो जाएंगे और उसके बाद ही इनका जीवन मुझे लगता है उत्तमता की ओर बढ़ेगा। और ये ऊपर की तरफ देख रही है लाइन और ये fork बन रहा है, तो कहीं ना कहीं शार्प माइंड भी होता है। और ऊपर की तरफ देखती है तो पैसा कमाने का कोई ना कोई गुणधर्म भी व्यक्ति के पास होता है। पर yav sign में सारी चीज़ें स्टॉप हो जाती है। अब इन्होंने किया क्या, कोई बड़ी रिस्क ली नहीं, नहीं ली, ली इसके लिए बच गए। अगर ली होती तो पिता की संपत्ति भी खलास हो गई होती इस yav sign में।
बाकी उसके बाद mind line काफ़ी उत्तम है। अब ये भी जो इन्होंने फोटोग्राफ भेजा वो कहीं ना कहीं आभास हो रहा है हंड्रेड परसेंट, पर इसका इस तरह का लंबा जो प्रॉब्लम है वो yav sign के अलावा नहीं देती कोई, या फिर कोई सूजन भरी रेखा हो तो देती है। यहाँ पर लगभग अगर ये लाइन काटती होगी तो सत्ताईस के आसपास कोई ना कोई मुसीबत आई होगी और ये लाइन इनके जीवन में सहनाई बजाएगी। अब ये लाइन बहुत लोगों के जीवन में ऐसा लगता है कि ये ऐसे चल रही है, ऐसे नहीं चल रही है, ये लाइन यहाँ स्टॉप हो रही है। इसका भी मैंने क्लोजअप इनसे मांगा था। ये देखिए, ये लाइन यहाँ से निकली और यहाँ टच कर गई और ये लाइन फिर दूसरी है। तो ये मैरिज होगी इनकी बत्तीस या थर्टी थ्री में, थर्टी टू या थर्टी थ्री में, क्योंकि palmistry है तो हम एक साल का प्लस माइनस लेकर चलते हैं। तो थर्टी टू या थर्टी थ्री में ये शादी कराएगी ये लाइन। अब इनकी जो राहु रेखा है, बहुत बड़ी बड़ी राहु रेखा है तो नहीं है, पर जो दिख रही है बताना हमारा फर्ज है। एक थर्टी सेवन के आसपास एक राहु रेखा आएगी, एक फोर्टी टू में आएगी, एक फोर्टी फोर में आएगी और उसके बाद अप टू फिफ्टी तक ये छोटी छोटी डिस्टर्बेंस आएंगी, पर ये कोई काट नहीं रही है, जीवन रेखा को काट नहीं रही है, तो छोटे छोटे प्रॉब्लम फोर्टी फोर से फिफ्टी तक चलेंगे। हर दो दो साल में या डेढ़ डेढ़ साल में कोई छोटा मोटा पंद्रह दिन बीस दिन दो महीने का कोई प्रॉब्लम आएगा। और ये ये जो मैंने राहु रेखाएं बताई ये भी बहुत बड़ी नहीं है, ये भी चार महीने छः महीने की राहु रेखा है, पर उस समय कोई ना कोई रुकावट आती है। पर इनके हाथ में इतनी अच्छी साइन है कि जब पैसा कमाने लगेंगे तो लोग देखते रह जाएंगे कि ये व्यक्ति इतना स्पीड में कैसे आगे बढ़ा। ये भी होते हुए इनको दिखेगा जीवन में। सगे संबंधी और जो आसपास के पास पड़ोस में रहने वाले लोग हैं वो भी आश्चर्यचकित होंगे कि जो लड़का कुछ काम नहीं कर पा रहा था और वो अचानक इतना विकास कैसे कर लिया। तो ऐसे होते चमत्कार जीवन में। और एक फिफ्टी वन में ये ऑफशूट है जो ये बेनिफिट देगा, उसके बाद कोई राहु रेखा ही नहीं है। और एक लास्ट में ये ऑफशूट है पर बहुत लेट है ये।
लगभग 20 साल के बाद। और अप टू एंड तक इस राहु रेखा के बाद कोई राहु रेखा ही नहीं है, तो जीवन उत्तम रहेगा। अब yav sign में ये कट भी है, इसका भी कोई मायने नहीं रखता। ये देखिए एक कट लगा 27 के आसपास, एक 29 में लगा, जो ये पिता की मृत्यु का होगा। एक 34 में लगेगा। उसके बाद ऐसे कोई मेजर कट नहीं है, एक छोटा सा कट मामूली सा है, ये एज ऑफ 46 या 47 में है, और ये एक इन्वेस्टमेंट कराएगी लाइन। बाकी कोई ऐसे मेजर कट इनके हाथ में नहीं है। पर जिस तरह की साइन है, ये जब चमत्कार होगा इनके जीवन में तो बहुत ज़्यादा अच्छा चमत्कार ये जीवन में देखेंगे। अब धन रेखा पर भी कोई प्रॉब्लम मुझे ऐसी खास नज़र नहीं आ रही है। ठीक है, यहाँ पर थोड़ी सी कमज़ोर है धन रेखा अप टू 36 टू 39, और जिस तरह की साइन है इस, इस तरह की धन रेखा में भी व्यक्ति ग्रोथ करता है। हाँ, कमाने के ढंग बदलते रहेंगे इनके जीवन में, थोड़े थोड़े सालों में, पाँच पाँच छः छः सालों में, पर मेजर तकलीफ इतनी कोई खास धन रेखा पर मुझे नज़र नहीं आ रही है। यहाँ पर अगर ये फैलाव भी है थोड़ा सा तो थोड़ी सी कम ग्रोथ होती है, पर इनकी साइन इतनी मजबूत है, इसमें भी ये पैसा कमाएंगे, इस तरह की लाइन में भी। और या ये बा, बार बार दो चार पाँच सालों में, सात सालों में इनकी कमाई के रास्ते ऑलवेज बदलते रहेंगे, हर पाँच छः सालों में बदलते रहेंगे, ये एक रहेगा, पर पैसा कमाएंगे। ये देखिए ना, यहाँ तक तो क्लियर कट समझ में आ रहा है, काफ़ी बड़ा यह साइन है, ये बहुत दर्द देता है व्यक्ति को। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे, और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।